गधे हो क्या? कोई चीज समझ में ही नहीं आती। अरे वो तो गधा है, उसकी बात मत सुनो। क्यों दोस्तों, आप भी लोगों के लिए इसी तरह की बातें करते होंगे ना? जहाँ अधिकतर लोग गधे को एक गाली की तरह इस्तेमाल करते हैं और जहाँ कहीं भी कोई बेवकूफ़ी करे उसे हम गधा बोल के नीचा दिखाने में लग जाते हैं। लेकिन अगर हम आपसे कहें कि गधे कई मामलों में हम इंसानों को भी पछाड़ देते हैं और कई गांव ऐसे हैं जहां पर हथियारों को बेचकर गधे खरीदे जा रहे हैं, तो आप क्या कहेंगे? हाँ, सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा, खास करके उन लोगों को जो कि गधे को गाली की तरह इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जनाब जरा ठहर जाइए, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको गधे से जुड़ी एक ऐसी सच्ची बात बताने जा रहे हैं जिसे सुनने के बाद आपके कान खड़े हो जाएंगे। बस हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, जब कभी भी हम गधे के बारे में सोचते या सुनते हैं तो हमारे दिमाग में सबसे पहला ख्याल यही आता है कि ये एक ऐसा जानवर है जिसकी बुद्धि बहुत कम होती है और ये डरपोक होता है। अगर आप भी ऐसा ही कुछ सोचते हैं तो बस ये वीडियो आपके लिए ही है, क्योंकि गधों के बारे में ऐसा सोचना सिवाय बेवकूफ़ी के और कुछ नहीं है। जिस गधे को आप कमजोर समझते हैं वो खेतों और जानवरों को खूंखार जानवरों से बचाने के लिए सिक्योरिटी गार्ड की तरह काम करता है। हाँ, माना कि लोग गधे को अपना सामान उठाने और ले जाने के लिए इस्तेमाल में लेते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि उनके अंदर बुद्धि ही नहीं होती या फिर वो डरपोक होते हैं, बल्कि वो खुद काम करने के लिए तैयार रहते हैं। इसलिए वो हम इंसानों को अपने ऊपर हुक्म जमाने का हक देते हैं। और अगर आपको गधों की साइकोलॉजी के बारे में अभी भी कुछ समझ नहीं आ रहा है तो चिंता मत कीजिए, क्योंकि जैसे जैसे आप वीडियो में आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आपको न सिर्फ गधों के बारे में पता चलेगा, बल्कि ये भी पता चलेगा कि किस तरह हम इंसानी गार्ड और सिक्योरिटी वगैरह के लिए डॉग्स और हथियारों पर सालों से पैसे खर्च करते हुए आ रहे हैं, जबकि गधों से अच्छा विकल्प तो कोई हो ही नहीं सकता। दोस्तों, अमेरिका के टेक्सास में ऐसे कई सारे गांव देहात के एरियाज हैं जहां रहने वाले किसान काफी लंबे समय से परेशान थे। हर साल पंछी और शिकारी जानवर उनके खेतों पर हमला कर देते थे, जहां वो न सिर्फ उनकी फसल को खराब करते थे बल्कि उनके पालतू जानवरों को भी नुकसान पहुंचाने में कोई कसर नहीं छोड़ते थे। अब यहाँ के किसान इतने ज्यादा परेशान हो गए कि उन्होंने अपनी प्रॉपर्टी की रक्षा करने के लिए हर एक चीज आजमाई, फिर चाहे वो जानवरों को सुरक्षित रखने के लिए बनाए जाने वाले फार्म एरिया हो या फिर गार्ड डॉग्स का इस्तेमाल करना हो। सिर्फ इतना ही नहीं, यहाँ रहने वाले किसान कई सारे खतरनाक हथियारों तक को इस्तेमाल में ला चुके थे, लेकिन सब कुछ बेकार था। इतनी सारी चीजें ट्राई करने के बावजूद वो अपनी प्रॉपर्टी की रक्षा नहीं कर पा रहे थे। फिर एक किसान ने एक अलग ही तरीका आजमाया और आप विश्वास नहीं करेंगे, उसका ये एक्सपेरिमेंट बिल्कुल सही भी निकला। असल में दोस्तों, उस किसान ने कुत्तों और हथियारों की जगह गधे को अपने फार्म की रखवाली के लिए रख लिया। अब आपके दिमाग में ये ख्याल चल रहा होगा कि भला एक गधा इतने बड़े फार्म को कैसे बचा सकता है। तो हम आपको बता दें कि अमेरिका के टेक्सास स्टेट में रहने वाले किसान अपने खेतों और जानवरों की सुरक्षा के लिए करोड़ों रुपए खर्च कर चुके हैं। इतना पैसा खर्च करने के बावजूद उन्हें कोई भी फायदा नहीं हो रहा था। फिर जब उन्होंने देखा कि जो काम गार्ड डॉग्स और हथियार नहीं कर पा रहे हैं, वही काम एक गधा सफलतापूर्वक कर पा रहा है। जब एक किसान ने गधे से अपनी प्रॉपर्टी की सुरक्षा करवाई तो बाकी लोगों ने भी हथियार बेचकर गधे खरीदने शुरू कर दिए। यही वजह है कि इस पूरे एरिया में 1800 के करीब गधे हैं और एक गधा 200 बकरी और भेड़ों का बचाव करता है। नहीं नहीं दोस्तों, हैरान होने की कोई बात नहीं है, क्योंकि मूर्ख गधे नहीं बल्कि हम इंसान है, जिसने हमेशा गधों को सीधा साधा समझकर मूर्ख कहना शुरू कर दिया।
उसके अंदर की ताकत और उसकी बुद्धि के बारे में कभी जानने की कोशिश ही नहीं की। लेकिन अमेरिका के इस गाँव के लोगों ने गधे की छुपी हुई ताकत को न सिर्फ़ पहचाना, बल्कि उसका असली इस्तेमाल भी किया। हम आपको बता दें कि ये गधे किसी खास नस्ल के नहीं होते जो कुछ ज़्यादा ही बुद्धिमान होते हैं, बल्कि ये नॉर्मल गधे होते हैं। बस बात सिर्फ़ इतनी है कि इन्हें प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाती है। जी हाँ आपके कान नहीं बज रहे हैं, आपने बिल्कुल सही सुना, गधों को भी प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाती है। और अगर उन्हें एक बार अच्छी तरह से ट्रेनिंग दे दी गई तो वो कभी भी सिखाई हुई चीज़ों को भूलते नहीं हैं। क्योंकि हम आपको पहले भी बता चुके हैं, गधों के अंदर काम करने की इच्छा खुद से ही आती है। उनको काम वगैरह में आलस नहीं आता, इसलिए वो नई चीज़ों को सीखने में कोई झिझक नहीं दिखाते। दोस्तों, गधों की ब्रीडिंग होती है ताकि अच्छी नस्ल का गधा पैदा किया जा सके और फिर उन्हें अच्छे दामों में बेचा भी जा सके, क्योंकि जो गधे की ब्रीड होती है वो ही उसकी असली कीमत तय करती है। वैसे तो गधों में मेल और फीमेल का नेचर एक दूसरे से बहुत अलग होता है, फीमेल का नेचर थोड़ा शांत होता है तो वहीं पुरुष प्रजाति के गधे काफ़ी उग्र किस्म के होते हैं। इसलिए किसान अपनी ज़रूरत के हिसाब से ही इनका चुनाव करते हैं। इसके अलावा गधे के साइज़ का भी चुनाव किसान अपने वज़न से ही करते हैं। हमने इतनी सारी बातें तो आपको बता दी, लेकिन अभी तक ये नहीं बताया कि गधे में ऐसी क्या खास क्वालिटीज होती हैं कि सुरक्षा के इतने विकल्प होने के बावजूद लोग गधों का चयन कर रहे हैं। सबसे पहली चीज़ तो गधों की आँखें बहुत तेज होती हैं और वो दूर से ही शिकारी जानवरों को देख सकते हैं। यहाँ तक कि उनके कान भी बहुत तेज होते हैं, इसलिए वो साठ मीटर की दूरी से आ रही आवाज़ को भी भांप लेते हैं। अब आपको यकीन ना हो, लेकिन इनके दांत भी काफ़ी तेज और मज़बूत होते हैं। उसके अलावा गधों में एक ऐसी खासियत होती है जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते, और वो है कि गधे काफ़ी हद तक अपने डिसीजंस खुद लेते हैं, इसलिए जैसे ही उन्हें खतरा महसूस होता है वो तुरंत रिएक्ट करना शुरू कर देते हैं। अगर उन्हें महसूस होता है कि शिकारी जानवर उनकी तरफ़ बढ़ रहा है तो एक ही जगह रुककर ज़ोर ज़ोर से अपने पैर पटकने लगते हैं। और अगर कोई गधे पे हमला करे ये बिना सोचे समझे कि सामने वाला इनसे कितना ताकतवर है, तो ये पलटवार करने में भी कोई कसर नहीं छोड़ते। अब वीडियो में साफ साफ देख सकते हैं कि कैसे ये गधा भेड़िए और लोमड़ी को मुँह में दबोच कर उसकी हालत खराब करने में लगा हुआ है। तो देखा आपने कि कैसे एक गधा खूंखार भेड़िए को भगा रहा है। यही वजह है कि गधे भेड़ और बकरियों के लिए गार्ड साबित हो सकते हैं। वैसे भी गधों को भेड़ और बकरियों के साथ रहना पसंद भी होता है। जहां कहीं भी इन्हें खतरा महसूस होता है ये चिल्लाना शुरू कर देते हैं, जिससे आसपास के लोग एकदम चौकन्ना हो जाते हैं और ये शिकारी जानवर को खदेड़ने में बिल्कुल भी नहीं हिचकिचाते। शायद ही आपको गधों के बारे में इस तरह की बातें आज तक किसी ने बताई हो। और हम भी ये बहुत अच्छे से जानते हैं कि हमारे इन बातों को सुनने के बाद आपके मन में भी निश्चित तौर पर गधों को लेकर काफी बदलाव आए होंगे। पर भाई अभी तो कुछ भी नहीं है, हमने आपको आधी ही पिक्चर दिखाई है। पूरी पिक्चर जब आप देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आप अब तक गधों के बारे में कितना गलत थे। दोस्तों ये बात है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की, जिसमें कई सारे लोग मारे गए और लाखों की संख्या में लोग घायल हुए। अब ये तो आप भी जानते हैं कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा डेवलप्ड नहीं थी और जो लोग घायल हो रहे थे उनको अस्पताल पहुंचाना बहुत बड़ी जिम्मेदारी का काम था।
उस टाइम पे एंबुलेंस वगैरह तो थी नहीं कि झट से घायल लोगों को उठाएँ और फट से अस्पताल पहुँचा दें। इसलिए लोगों को अपने ऊपर बिठाकर डॉक्टरों के पास पहुँचाने का जिम्मा गधों ने लिया। यहाँ तक कि गधों ने तो 300 जवानों की जान एक बार में बचाई थी। अकेले इस गधे ने 300 सैनिकों को एक जगह से दूसरी जगह पर अपने ऊपर लटाकर सुरक्षित पहुँचाया ताकि उनकी जान बच सके और इस गधे को इसकी बहादुरी के लिए वीरता के मेडल के रूप में पर्पल क्रॉस दिया गया। दोस्तों, गधों और हम इंसानों की दोस्ती नई नहीं है, बल्कि इंसानों ने गधों को 5000 साल पहले ही पालतू बनाना शुरू कर दिया था। शुरुआत में इनका इस्तेमाल माल ढोने के लिए किया जाता था। वैसे तो गधा घोड़े और जीब्रा की प्रजाति से ही बिलोंग करता है, लेकिन जहाँ एक तरफ़ घोड़े के पैर बड़े बड़े होते हैं, वहीं गधे के पैर छोटे छोटे होते हैं और नहीं आपको इनके शरीर पे जीब्रा जैसी धारियाँ देखने को मिलेंगी। लेकिन हाँ, ताकत और बुद्धि के मामले में ये इन दोनों से कम नहीं है, बल्कि हम तो ये कहेंगे कि गधा इनसे भी दो हाथ आगे है, क्योंकि ये लोग भले ही कुछ समय तक काम करने के बाद बोरियत महसूस करने लगे, लेकिन गधा लगातार काम करने की इच्छा रखता है। अब आप बोलेंगे कि गधों से बढ़िया तो कुत्ते हैं, जो इनसे भी बेहतर तरीके से गार्ड कर सकते हैं और मौका मिले तो शिकारी जानवरों को मार भी सकते हैं। आपका ये सोचना बिल्कुल सही भी है, कुत्ते काफी खूंखार होते हैं, लेकिन अगर प्रैक्टिकल तौर पे देखा जाए तो किसी गरीब के लिए अपनी प्रॉपर्टी की रक्षा के लिए गधों का चयन सही है। इसकी दो बड़ी वजह हैं। एक तो ये कि कुत्तों की जिंदगी ज्यादा से ज्यादा 10 से 20 साल की होती है, वहीं गधे आराम से 30 से 40 सालों तक जीवित रह सकते हैं। यानी गधों को एक बार ट्रेन किया गया है तो 40 सालों तक तो ये आराम से अपने काम पे लगे रहेंगे। ऊपर से जो गार्ड डॉग होते हैं उनको पालने का खर्चा भी काफी लंबा चौड़ा आता है, जिससे अगर आप बचना चाहते हैं तो आप गधे को पाल सकते हैं, क्योंकि ये घास फूस खाकर जिंदा रहते हैं। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अब आपका वीडियो के बारे में क्या कहना है हमें comment करके ज़रूर बताएं। बाकी इसी तरह की वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।